नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Mradul Trivedi यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम करने वाले हैं use of except and except. तो ये आपके लिए एक नई सीरीज़ है जिसमें हम जितने भी कंफ्यूजिंग वर्ड हैं जो हमें बार बार परेशान करते हैं एग्ज़ाम में, कई बार ऑप्शन में दे दिए जाते हैं और हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि Accept आंसर लगाना है या Except. तो ऐसे कई वर्ड हैं जो हमें बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, तो उन्हीं को हम इस सीरीज़ में कवर करेंगे। तो यदि आपको ये सीरीज़ पसंद आती है तो ही हम इसे कंटिन्यू करेंगे, यदि आपको नहीं आती है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, तो मैं इसे यहीं पर स्टॉप कर दूंगा। ओके, यदि आपको पसंद आती है तो हम इसे कंटिन्यू करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर Accept और Except. Accept यानी होता है स्वीकार कर लेना। ओके, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि आप मेरे घर पर शादी में आएंगे या नहीं आएंगे, ठीक है, तो यदि आप Accept कर लेते हैं, स्वीकृत कर लेते हैं, बोल देते हैं कि मैं आपके यहाँ पर आऊँगा, ओके, तो मीन्स आपने उस प्रपोजल को क्या कर लिया है, Accept कर लिया है, स्वीकार कर लिया है। अंडरस्टैंड, आप समझ चुके होंगे कि इसका मतलब क्या होता है। सेकंड है हमारा Except. तो देखिए Except के दो मतलब होते हैं, के अलावा या फिर हम बोल सकते हैं को छोड़कर। ओके, के अलावा या फिर किसी चीज़ को छोड़कर। तो यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे हमारा और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर आप देखिए, do you accept my proposal, क्या तुम मेरे प्रपोजल को Accept करते हो। Accept यानी क्या होता है, स्वीकार करना, कि आप मेरे प्रपोजल को Accept करते हो या नहीं करते हो। ओके, तो देखिए यहाँ पर Accept का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल दिया हुआ है, we can't accept all of this, हम इस सभी चीज़ों को Accept नहीं कर सकते हैं। ओके, जो जितनी भी चीज़ें हैं ऑल ऑफ these, ठीक है, ऑल ऑफ this, जितनी भी चीज़ें हैं हम उसे Accept नहीं कर सकते हैं। ओके, स्वीकार नहीं कर सकते हैं। यहीं पर हम Except की बात करें तो देखिए Except, everyone is invited, प्रत्येक व्यक्ति को क्या किया गया था, इनवाइट किया गया था। Except सैम, सैम को छोड़कर प्रत्येक व्यक्ति को पार्टी में बुलाया गया था। ओके, आप ये समझ लीजिए कि बहुत से लोगों को बुलाया लेकिन सैम को वहाँ पर नहीं बुलाया। ओके, उससे उसकी लड़ाई हो सकती है, इस वजह से उसे नहीं बुलाया गया। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है हमारा, there is nothing permanent except change. Okay, यहाँ पर there is nothing permanent, यहाँ पर कुछ भी चीज़ परमानेंट नहीं है Except चेंज, बदलाव के अलावा यहाँ पर कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, ओके, और हो सके तो शेयर भी कर दीजिए। और इसी तरह हमारी ये सीरीज़ चलती रहेगी जिसमें हम काफ़ी सारे वर्ड्स कवर करेंगे। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।